Hello everyone, welcome to HP competitive exam. आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जैसा आप सभी को पता है, HP Secretariat Clerk के एग्जाम के लिए हमने एक सीरीज जो है चलाई हुई है, जिसका डेली वीडियो लेक्चर आप तक प्रोवाइड कराया जाता है शाम को आठ बजे हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। ठीक है, डेली आपको जो है एक वीडियो शाम को मिलती है आठ बजे, जो कि HP Secretariat Clerk के एग्जाम के लिए है। आप इस वीडियो को एज ए रिविजन वीडियो ले सकते हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है तेरहवां लेक्चर। इससे पहले मैं बारह लेक्चर जो है और ले चुका हूँ। जो नए बच्चे जुड़े हैं, प्रीवियस के लेक्चर अगर आपने नहीं देखे हैं तो उनको भी देख लीजिएगा। उसकी मैंने जो है एक प्लेलिस्ट बना दी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उस प्लेलिस्ट से जुड़ सकते हैं। ठीक है, उनको प्रीवियस लेक्चर को आप देख सकते हैं। इनकी पीडीएफ आपको चाहिए, इनकी पीडीएफ प्लस प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स हैं उनकी पीडीएफ आपको चाहिए तो आपको जुड़ना पड़ेगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। ठीक है, वहाँ पे मैंने पोस्ट करता हूँ Previous Year Paper और हमारी जो पीडीएफ है फ्री ऑफ कॉस्ट, लगभग जो है इक्यासी सौ बच्चा वहाँ पे जुड़ा हुआ है, तो आप भी जुड़ सकते हैं। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम आज का। फर्स्ट क्वेश्चन है, by whom was the princely state of Handur founded. ठीक है, हंडूर जो रियासत थी उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? हंडूर रियासत की जो स्थापना थी ये की गई थी अजय चंद द्वारा। ऑप्शन नंबर ए बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन देखिएगा दुर्गा सिंह। ठीक है, जो चार ऑप्शन दे रखे हैं, चारों चारों ऑप्शन किसी न किसी रियासत के फाउंडर हैं ये। अगर हम दुर्गा सिंह की बात करें तो जो दारकोटी हमारी रियासत थी, दारकोटी रियासत, उसके फाउंडर कौन थे? वो थे दुर्गा सिंह। अजय चंद से हमने बात की, हंडूर रियासत के फाउंडर थे। कीरत चंद से बात करें, जो कुमार सेन हमारी रियासत थी, कुमार सेन जो रियासत थी उसके फाउंडर कौन थे? कीरत चंद थे। चारू राजा की बात करें, इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस एग्जाम में भी पूछा गया है, भज्जी रियासत, भज्जी रियासत के फाउंडर कौन थे? तो ये थे चारू राजा। कीरत चंद जो थे ये फाउंडर थे कुमार सेन रियासत के। अजय चंद की बात करें तो हंडूर रियासत के फाउंडर थे। और अगर हम बात करें यहाँ पे दुर्गा सिंह की, तो दरकोटी जो रियासत थी हमारी उसके फाउंडर कौन थे? दुर्गा सिंह। ठीक है, Handur is the old name of Nalagarh. Nalagarh का ओल्ड नेम, ठीक है, नालागढ़ जो था उसका नाम था हंडूर। नालागढ़ का जो ओल्ड नेम था वो क्या था? वो था हंडूर। कहाँ पे पड़ता है? सोलन डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है। इसके अलावा ओल्ड नेम से हम अगर यहाँ पे बात करें तो दो और इंपॉर्टेंट ओल्ड नेम मैं आपको बता देता हूँ। एक तो उन्ना का ओल्ड नेम, ठीक है, जो पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। वैसे तो बहुत सारे ओल्ड नेम है, ठीक है, हमारी जो रियासतें हैं उनके कुछ एक ओल्ड नेम भी है, कुछ एक स्थानों के ओल्ड नेम भी है। उन्ना का जो ओल्ड नेम है वो है समा, ठीक है, या फिर जसमा भी इसको बोलते हैं। अगर ऑप्शन में मिलेगा आपको तो जसमा भी मिलेगा, ठीक है। और अगर हम बात करें नूरपुर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नूरपुर, नूरपुर, ठीक है, नूरपुर का जो ओल्ड नेम है वो है धमेरी। नूरपुर का ओल्ड नेम क्या है? ये है धमेरी। ठीक है, आपको याद करना है। इसके अलावा और भी जो है ओल्ड नेम है, जैसे जैसे हमारे लेक्चर होंगे हम उनको एक एक करके जो है आपको रिकॉल कराते रहेंगे, याद कराते रहेंगे। In which district is the Solang peak located. Solang जो चोटी है, सोलांग जो हमारी पीक है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है? तो ये लोकेटेड है कुल्लू के अंदर। कहाँ पे लोकेटेड है? ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पे है? कुल्लू के अंदर लोकेटेड है ये, और इसकी जो हाइट है वो है five nine seven five metre. और अगर हम बात करें कुल्लू की और मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पीक्स की, कुल्लू की कौन सी इंपॉर्टेंट पीक्स है, देखिएगा यहाँ की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है डीवी पोखरी। ठीक है, यहाँ की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है डीवी पोखरी, कुल्लू की जो सबसे ऊंची पीक है। इसके अलावा मेवा कादून कहाँ पे है? ठीक है, मेवा, मेवा कादिनू जो है वो भी लोकेटेड है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर। यहाँ पे अगर हम कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की हाईएस्ट पीक कौन सी है? हनुमान टिब्बा। यहाँ की जो हाईएस्ट पीक है उसका नाम क्या है? उसका नाम है हनुमान टिब्बा। कहाँ पे लोकेटेड है? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के अंदर। सोलन से बात करें माउंट क्रोल, ठीक है, क्रोल का टिब्बा जो है यहाँ पे सबसे हाइट पे है। कहाँ पे लोकेटेड है? आपका सोलन डिस्ट्रिक्ट में। अगर हम बात करें लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट से तो यहाँ पे है मनीरेंग। कौन सी पर्वत? मनीरेंग, ठीक है, मनीरेंग कहाँ पे है? मनीरेंग जो पीक है हमारी वो लोकेटेड है लाहौल स्पीति से। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है? गेटी थिएटर शिमला के प्रथम नाटक का नाम क्या था? ठीक है, what was the name of first play of Gaiety Theatre Shimla? Gaiety Theatre located कहाँ पे है? शिमला के अंदर लोकेटेड है। यहाँ पे जो फर्स्ट प्ले हुआ था उसका नाम क्या था? इसका नाम था time will tell. Option number कौन सा बन जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। गेटी थिएटर कहाँ पे लोकेटेड है? शिमला के अंदर लोकेटेड है। एक क्वेश्चन डायरेक्टली बनता है। दूसरा बनता है कि कब इसे ओपन किया गया था? तो अठारह सौ सतासी, ठीक है, अठारह सौ सतासी, eighteen eighty seven, eighteen eighty seven में जो है वो महारानी एलिजाबेथ थी, उनकी जयंती वर्ष पर जो है, ठीक है, महारानी जो विक्टोरिया थी सॉरी, उनके जयंती वर्ष पे जो है इसको ओपन किया गया था। कब? अठारह सौ सतासी में। कहाँ पे लोकेटेड है? शिमला के अंदर। फर्स्ट प्ले, और एक प्रीवियस के तीन से चार एग्जाम में पूछा गया है प्ले का नाम, ठीक है, तो नाम इसका क्या था? टाइम विल टेल, ठीक है। अगर हम बात करें इसके बाद क्या हुआ था 1888 में, 1888 की जो डेट है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस, इस ईयर क्या हुआ था? डुरंड कप, डुरंड कप खेला गया था जो कि लोकेटेड है किस फील्ड से? फुटबॉल से। कहाँ पे खेला गया था फर्स्ट टाइम? तो ये खेला गया था अनाडेल शिमला। कहाँ पे? अनाडेल शिमला के अंदर। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? When was the Himachal Pradesh Public Service Guarantee Act passed? Himachal Pradesh लोक सेवा गारंटी अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो लोक सेवा गारंटी अधिनियम यह आया था 2011 के अंदर। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश गारंटी अधिनियम आया था 2012 में। इसका जो उद्देश्य था, जो मेन मोटो था, वो था लोगों को तय सीमा के, ठीक है, एक फिक्स डेट लाइन के अंदर जो है सेवाएं प्राप्त करवाना, ठीक है। इसका जो उद्देश्य था वो था एक तय सीमा के अंदर लोगों को सेवाएं प्राप्त करवाना। नेक्स्ट देखिएगा, which of the following district ranks first in ginger production? ठीक है, निम्न में से कौन सा जिला अदरक के उत्पादन में, किसके उत्पादन में? अदरक के उत्पादन में नंबर वन पर है, यानी कि पहले स्थान पर है। अगर हम यहाँ पे बात करें ऑप्शंस की, ठीक है, तो ऑप्शन हमारे पास दे रखे हैं सोलन, शिमला, कांगड़ा और सिरमौर। तो सिरमौर जो है ये नंबर वन है किसके प्रोडक्शन में?
आपके जिंजर यानी फिर हम बात करें तो अदरक के प्रोडक्शन, अदरक के प्रोडक्शन में नंबर वन है। इसके अलावा और किस किस के प्रोडक्शन में नंबर वन है ये, अगर हम बात करें स्ट्रॉबेरी यहाँ पे होती है, ठीक है, और आड़ू, ठीक है, जो राजगढ़ है कहाँ पे लोकेटेड है, आड़ू के नंबर, आड़ू के प्रोडक्शन में भी नंबर वन है, ठीक है, पीच इसको हम बोलते हैं। राजगढ़ जो लोकेटेड है सिरमौर के अंदर, इसको हम बोलते हैं peach bowl of Asia, peach bowl of Asia, ठीक है, पीच बाउल ऑफ एशिया के नाम से किसे जाना जाता है, तो ये है राजगढ़ जो कि लोकेटेड है कहाँ पे, आपका सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आड़ू की कटोरी, ठीक है। अखरोट के प्रोडक्शन में भी कौन सी डिस्ट्रिक्ट हमारी नंबर वन पे है, तो अखरोट के प्रोडक्शन में भी जो नंबर वन डिस्ट्रिक्ट है वो है सिरमौर, ठीक है। कांगड़ा किसके प्रोडक्शन में नंबर वन है, कांगड़ा जो है आपकी ये प्रोडक्शन वन नंबर वन पे है। मैंगोज, ठीक है, आम की बात करें मैंगो, और आपकी चाय, चाय के प्रोडक्शन में भी नंबर वन है। शिमला जो है आपकी सेब के प्रोडक्शन में नंबर वन है, ठीक है। और सोलन, सोलन को हम जानते हैं मशरूम सिटी के नाम से, किस सिटी के नाम से, मशरूम सिटी के नाम से। सोलन गोला, ठीक है, किसकी किस्म है, तो सोलन गोला जो है वो टमाटर की किस्म है एक। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, अपने राज्य में न्याय दिलाने के लिए किसने सोने की जंजीर बनवाई थी, ठीक है। सोने की जंजीर जो है किस मुगल ने बनवाई थी, अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये बनवाई गई थी जहांगीर द्वारा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कौन सी जंजीर थी ये, सोने की जंजीर थी, गोल्ड, गोल्ड की जो है ये जंजीर थी, इसको न्याय की जंजीर कहा गया है, न्याय की जंजीर। डायरेक्टली क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि जो सोने की जंजीर जहांगीर द्वारा बनाई गई थी ये किस चीज़ की प्रतीक थी, तो न्याय की प्रतीक थी। किसकी प्रतीक थी, न्याय की प्रतीक थी। और इसको जंजीर आदिल, जंजीर आदिल भी कहते थे। और जो जहांगीर था इसका ओरिजिनल नेम क्या था, इसका ओरिजिनल नेम था सलीम। इसका जो ओरिजिनल नेम था वो था सलीम। इसके कुछ एक क्वेश्चन जो कि हमीरपुर बोर्ड ने प्रीवियस एग्जाम में पूछे हैं, देखिएगा। एक तो इसने प्रथा चलाई थी दो अस्पा और सिंह अस्पा, दो अस्पा और सिंह अस्पा। डायरेक्टली क्वेश्चन क्या आता है, दो अस्पा और सिंह अस्पा जो प्रथा है वो किसके द्वारा चलाई गई, तो जहांगीर द्वारा चलाई गई। इसमें क्या था, दो अस्पा में यानी कि जितने जो मनसबदार होंगे उनको अपने जितने घुड़सवार होंगे उनसे दो गुणे जो है घोड़े इसमें रखने पड़ते थे दो अस्पा में, और जो सिंह अस्पा होता था इसमें तीन गुना अपने मनसबदारों से तीन गुना घोड़े जो है रखने पड़ते थे, ठीक है। और इसके बाद जो है पूछा जाता है पहला जो अंग्रेजी मिशन है वो किसके शासनकाल में भारत आया, ठीक है। तो जहांगीर के शासनकाल में 1608 में जो है पहला जो अंग्रेजी मिशन था वो कौन लेके आया था, कैप्टन हॉकिंस, ठीक है। कैप्टन हॉकिंस के कार्यकाल में जो है भारत में आया था। उस समय जो भारत का जो वो था राज्य था, ठीक है, अगर हम बात करें मुगलों में तो वो कौन था, वो था जहांगीर। किसके पास आया था, जहांगीर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद किसने सिखों का नेतृत्व किया, ठीक है। जब गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हुई थी तो उसके बाद जो है सिखों का नेतृत्व किया गया बंदा सिंह बहादुर द्वारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर बन जाएगा। कौन सा बनेगा हमारा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। गुरु गोविंद सिंह कौन से गुरु थे? तो गुरु गोविंद सिंह जो थे वो दसवें गुरु थे, ठीक है। दसवें गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह। इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था पटना में। कहाँ पे हुआ था इनका जन्म? इनका जन्म जो है पटना में हुआ था। खालसा पंथ की इन्होंने स्थापना की थी। और जो गुरु ग्रंथ है, ठीक है, जो गुरु ग्रंथ है उसको गुरु मानने का आदेश किसके द्वारा दिया गया? तो गुरु गोविंद सिंह द्वारा ही दिया गया, ठीक है। सिखों के पहले गुरु कौन थे? पहले गुरु थे गुरु नानक देव जी। पहले गुरु का नाम क्या था? गुरु नानक देव जी, ठीक है, जिनका जन्म कहाँ पे हुआ? तलवंडी में। और अगर हम बात करें गुरु गोविंद सिंह जी की, जो कि दसवें गुरु थे, ठीक है, इनका जन्म कहाँ पे हुआ? पटना में हुआ, जो कि पूछा जाता है। और अगर हम बात करें इन्होंने किस चीज़ की स्थापना की, तो खालसा पंथ की स्थापना की। और पांच ककार, ठीक है, पांच ककार जो थे वो किसने दिए थे सिखों को? पांच ककार वो दिए गए थे गुरु गोविंद सिंह द्वारा, ठीक है। बंदा सिंह बहादुर का जो ओरिजिनल नेम था वो था लच्छन देव। इसका जो ओरिजिनल नेम था वो क्या था? लच्छन देव। नेक्स्ट देखिएगा, when was Swaraj party founded? जो स्वराज पार्टी है इसकी स्थापना कब की गई थी? स्वराज पार्टी की जो स्थापना है ये 1923 में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। किस किस के द्वारा की गई थी? तो चितरंजन दास, चितरंजन दास पर मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास प्लस मोतीलाल नेहरू द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? स्वराज पार्टी की। कब की गई थी? 1923 में। I hope आप लोगों को इतना क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम एस्ट्रॉयड रिवॉल्व बिटवीन, ठीक है, एस्ट्रॉयड यानी कि क्षुद्र जो ग्रह होते हैं वो किसके बीच में चक्कर लगाते हैं? क्षुद्र ग्रह जो चक्कर लगाते हैं वो रिवॉल्व करते हैं किसके बीच में? मार्स एंड जुपिटर, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। मंगल और बृहस्पति, ठीक है, जुपिटर को हम बोलते हैं बृहस्पति, इसको कहा जाता है बृहस्पति हिंदी में, ठीक है। बृहस्पति और शुक्र के बीच में जो है, बृहस्पति और शुक्र के बीच, सॉरी मंगल और बृहस्पति के बीच में जो है जो क्षुद्र ग्रह है हमारे, जो एस्ट्रॉइड है वो चक्कर लगाते हैं, ठीक है। सबसे बड़ा एस्ट्रॉइड कौन सा है? सबसे बड़े अगर क्षुद्र ग्रह की बात करें उसका नाम है सेरस, ठीक है, सेरस जो है वो सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह है। इसके बाद आते हैं कोमेट, जिनको हम बोलते हैं धूमकेतु। धूमकेतु से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो कॉमेट होते हैं, धूमकेतु होते हैं, उस धूमकेतु का नाम बताए जो छिहत्तर साल बाद, सेवेंटी सिक्स ईयर बाद, लगभग छिहत्तर साल बाद अपीयर होता है, ठीक है, छिहत्तर साल बाद दिखता है, उसका नाम है हेले। उसका नाम क्या है? हेले। हेले जो धूमकेतु है, ठीक है, ये दिखता है छिहत्तर साल बाद। प्रीवियस में ये दिखा था 1986 में, ठीक है, पिछली बार जब दिखा था उन्नीस सौ छियासी में दिखा था लास्ट बार। तो ये जो है धूमकेतु है जो कि छिहत्तर साल बाद दिखता है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है यहाँ पे क्वेश्चन हमारा, कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए उत्तम मानी जाती है? ठीक है, कौन सी जो सॉइल है वो कंसीडर की जाती है कि इसके लिए कॉटन कल्टीवेशन के लिए सबसे बेस्ट। तो यहाँ पे देखिएगा ब्लैक सॉइल, एलुवली, और अगर हम बात करें यहाँ पे लोमी या फिर सैंडी सॉइल, तो यहाँ पे देखिएगा जो आपकी एलुवियल सॉइल है इसको हम बोलते हैं जड़ोल, जड़ोल मिट्टी, ठीक है, और अगर हम बात करें लोमी की तो यह है आपकी दोमट मिट्टी, फिर रेतली मिट्टी या फिर काली मिट्टी। तो काली मिट्टी, ठीक है, काली मिट्टी को जो है इसको ये बेस्ट काउंट की जाती है किसके लिए, आपके कॉटन के उत्पादन के लिए। इवन इसको जो है ब्लैक कॉटन सॉइल भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, ब्लैक कॉटन सॉइल। जो हमारा आईसीआर है, Indian Council of Agriculture Research, उसके द्वारा जो भारत की मिट्टी है उसको बांटा गया है कितने भागों में, आठ भागों में। कितने भागों में बांटा गया है, आठ भागों में, ठीक है। जो ब्लैक सॉइल है, जो काली मिट्टी है, इसी को रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं। रेगुर मिट्टी इसको क्या बोला जाता है, रेगुर मिट्टी भी इसको बोला जाता है। जो हमने पहले चट्टानें डिस्कस की थी, बेसॉल्ट जो चट्टान है, ठीक है, जो प्राइमरी चट्टान है, उसके टूटने से ये मिट्टी बनती है। किसके टूटने से, बेसॉल्ट जो चट्टानें हैं हमारी। नेक्स्ट देखिएगा, in which state the Kharchi festival was celebrated July 2022। जुलाई 2022 में किस राज्य में जो है खर्ची उत्सव या फिर खारची उत्सव जो है वो सेलिब्रेट किया गया? तो खारची उत्सव जो है ये सेलिब्रेट किया गया त्रिपुरा के अंदर। कहाँ पे, त्रिपुरा के अंदर। ऑप्शन नंबर बी सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पे, त्रिपुरा के। असम में, असम में सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ का बिहू, यहाँ का जो महोत्सव है, फेस्टिवल है, वो है बिहू, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है दो तीन बार। जम्मू कश्मीर में जो है हाल ही में एक हैरत, हैरत महोत्सव कहाँ पे हुआ, जम्मू कश्मीर में हुआ। त्रिपुरा से हमने बात कर ली। अरुणाचल प्रदेश से अगर हम बात करें तो सोलांग, ठीक है, सोलांग जो त्यौहार है वो कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया, वो सेलिब्रेट किया गया अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि चापचार कुट, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ चाप चार कुट, चापचार कुट जो है वो फेस्टिवल, ठीक है, ये महोत्सव जो है कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया, कौन से स्टेट के अंदर सेलिब्रेट किया गया। नेक्स्ट देखिए, which state government has recently started digital Lok Adalat. हाल ही में किस राज्य सरकार ने डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की है, ठीक है, भारत की पहली लोक अदालत की शुरुआत की गई है अभी राजस्थान गवर्नमेंट द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। इसके द्वारा राजस्थान गवर्नमेंट द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई है। राजस्थान आप सभी को पता है एरिया वाइज सबसे बड़ा जो है राज्य है हमारा। और अगर हम बात करें अभी डायरेक्टली क्वेश्चन आ सकता है right to health, right to health, right to health bill लेकर आने वाला, राइट टू हेल्थ बिल लेकर आने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो राइट टू हेल्थ जो बिल है ये इंट्रोड्यूस किया गया है किसके द्वारा, राजस्थान गवर्नमेंट द्वारा, ठीक है। पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। राइट टू हेल्थ जो बिल है इसको लाने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो वो है हमारा राजस्थान। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है who become the new country to join the Shanghai Cooperation Organisation. जो हमारा एससीओ है, ठीक है, एससीओ उस जो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसमें शामिल होने वाला नया देश कौन सा है, तो ये है ईरान। कौन सा नया देश इसमें ऐड किया गया है, ईरान। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पहले जो एससीओ थी उसकी जो संख्या थी वो कितनी थी, आठ थी। अब जो है इसकी संख्या कितनी हो गई, नौ, ठीक है। अब जो है एससीओ की कितनी सदस्य है, नौ है। क्या भारत इसका सदस्य है? जी बिल्कुल, भारत जो है इसका सदस्य है, इंडिया इसका सदस्य है और पाकिस्तान भी इसका सदस्य है, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान जो है इसके सदस्य है। डायरेक्टली एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत उसका सदस्य है, तो हाँ बिल्कुल भारत सदस्य है। नेक्स्ट देखिएगा।
Recently India has signed an agreement with which country to bring cheetahs, यानी कि भारत में हाल ही में किस देश के साथ जो है भारत ने चीते लाने के लिए, जो चीता होते हैं हमारे, उनको लाने के लिए एक समझौता जो है वो सारिश किया है, ठीक है। तो जो हमारा समझौता हुआ है ये हुआ है नामीबिया से, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, काफ़ी अच्छा लेवल का क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट है। हो सकता है कि आपके जो एग्जाम है उसमें पूछा जाए और कुछ कुछ क्वेश्चन क्या बन सकते हैं यहाँ पे देखिएगा। एक तो डायरेक्टली पूछा जाएगा कहाँ से आएंगे चीता, ठीक है, कौन से देश के साथ समझौता हुआ, तो नामीबिया। और पूछा जा सकता है कि कहाँ पे रखे जाएंगे, कूनो नेशनल पार्क। कूनो जो हमारा नेशनल पार्क है वो कहाँ पे लोकेटेड है, कूनो नेशनल पार्क। यहाँ पे जो है ये चीताज रखे जाएंगे, कहाँ पे, कूनो नेशनल पार्क, ये लोकेटेड है मध्य प्रदेश में। अभी क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, कूनो नेशनल पार्क कहाँ पे है, ठीक है। अगर क्वेश्चन इसी से बनता तो कि कूनो नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो ये है मध्य प्रदेश के अंदर। यहाँ पे जो है अभी नामीबिया से जो है आठ चीता आए। ऑप्शन नंबर कौन सा बन जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। Recently who became the first women from Bangladesh to conquer K two, ठीक है, के टू जो हमारी ऊंची चोटी है एक, ठीक है, दूसरी सबसे ऊंची चोटी है अगर हम बात करें तो इस पर जो चढ़ने वाली सबसे पहली महिला बनी है बांग्लादेश की, कहाँ की, बांग्लादेश की, उसका नाम है वसी वसीफा नजरीन, वसीफा नजरीन। ऑप्शन नंबर कौन सा बन जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, ये क्वेश्चन मैंने परसों आपको घर के लिए दिया था, ठीक है। <coughs> ये क्वेश्चन जो है मैंने घर के लिए दिया था कि अगर रैट का कोड जो है वो 93 है तो हॉर्स का जो कोड होगा वो क्या होगा, ठीक है। इसमें 90% बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया था। देखिएगा रैट की अगर हम कोडिंग लिखे, आर आता है हमारा 18 पे, प्लस ए आता है हमारा 1 पे और टी आता है 20 पे, ठीक, टी ट्वेंटी में। अगर हम इनको प्लस करें तो ये होता है 39, कितना होता है 39, जो कि मिलता जुलता है किससे, 93 से, <clears throat> यानी कि इसको जो है उल्टा करके लिख दिया गया है 93, कितना उल्टा करके लिख दिया गया है 93। अगर हम हॉर्स की कोडिंग करें यहाँ पे, हॉर्स आता है हमारा 8, ठीक है, एच एट पे, ओ आता है हमारा 15 पे। अगर हम राइट की बात करें तो वो मिलते हैं हमारे 18 साल में, एस आता है 19 साल में और ई आता है हमारा 5 साल पे। तो इनको अगर हम प्लस करेंगे तो ये कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे हमारे 65, 65 जो है ये हो जाएंगे। तो इसकी कोडिंग कितनी हो जाएगी, इसका रिवर्स हम कर देंगे 56, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा 56 हो जाएगा, ठीक है। I hope clear हो गया होगा आपको। ये क्वेश्चन आपके लिए है। कल हमने जो है अल्फ़ाबेट सीरीज से क्वेश्चन डिस्कस किए थे, ठीक है, अल्फ़ाबेट सीरीज से हमने क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसमें मैंने आपको अल्फ़ाबेट सीरीज के बारे में बताया था। देखिएगा यहाँ पे which letter will be the seven to the right of the seventh letter from right in the English alphabet, यानी कोई अंग्रेजी वर्णमाला है उसमें जो है सातवें अक्षर के, ठीक है, राइट से सातवां अक्षर, चलिए मैं थोड़ी सी हिंट देता हूँ, राइट यहाँ से हम काउंट करते हैं, ठीक है, और लेफ्ट हम यहाँ से काउंट करते हैं, यानी ए वाली जो साइड होती है वहाँ से हम लेफ्ट लेते हैं और जो हमारी जेड होती है वहाँ से हम राइट लेते हैं। राइट से सातवें जो भी अक्षर होगा उसके राइट पे सातवां अक्षर कौन सा होगा, ठीक है, राइट से सातवें अक्षर के सातवां कौन सा होगा, यानी कि दाईं तरफ से सातवें अक्षर के सातवां अक्षर कौन सा होगा, ठीक है। I hope आपको क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ आ गया होगा। क्वेश्चन जो है एक बार खुद रीड कर लीजिएगा यहाँ पे, which letter will be the seven to the right of the letter of the seventh letter from the right in the English alphabet, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो है आंसर कमेंट करके बताइएगा। जो हमारा फोर्टीन्थ लेक्चर आएगा अब मंडे को आएगा, क्योंकि आज फ्राइडे है, कल सैटरडे है, सैटरडे को हमीरपुर बोर्ड के एग्जाम है तो उनको हम डिस्कस करेंगे। संडे को भी दो एग्जाम है तो उनको भी हम डिस्कस करेंगे। उनकी जो वीडियो लेक्चर है वो आप तक प्रोवाइड कराए जाएंगे, उनकी पीडीएफ भी आपको जो है प्रोवाइड करा दी जाएगी टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है, आप जुड़ जाइएगा वहाँ से। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching us, have a good day.